भारतीय मौसम विभाग के पुर्वानुमान के मुताबिक भारत के अदिकांश हिस्तों में अपरेल-जून के महीने में तापमान और अधिक बढ़ सकता है IMD ने कहा कि उत्तर परश्रिम और प्राद्यूपिय शेत्र के कुछ हिस्सों को छोर कर अधिकांश भारत में अप्रेल से जून तक समानने से अधिक अधिक्तम तापमान बढ़ने की उम्मीद है मौसम विभाग ने मध्यपूर्व और उत्तर परश्रिम भारत के अधिकांश हिस्सों में समाने से अधिक गर्म हावा चलने की भी भाविश्वाने किये हैं आईम्डी के महानिदेशक मृतुन्जय महापातरा ने एक प्रेस कॉन्फरेंस में कहा कि बिहार, जारखन, उत्तर परदेश, उड़ेशा, पश्रिम मंगाल, चत्तिसगर, महराष्ट्र, गुजराद, पंजाब और हडियाना के कुछ हिस्सों में हीट वेव शुरू होगा वहीं दक्षिन प्राद्युपिय व्हारत और उत्तर पुरव और उत्तर प्राद्युपिय व्हारत के कुछ हिस्सों में सामान से नीचे अधिक तम तापमान रहने की संभावना है मौसम बेवरों ने कहा कि भारत में अप्रेल में समाने बारिश देखने की उमीद है उत्तर पर्शिम, मद्द और प्राधिपिय शेत्र के अधिकान हिस्तों में समाने से अधिक वर्शाख होने की उमीद है जबकि पुर्व और उत्तर पुर्व भारत में समानने से कम बारिश की भाउशवाने की गई बता दे कि जब मैदानी इलाकों में अधिकतम तापमान कम से कम 40 डिगरी सेल्सियस टटिये शेत्रों में 37 डिग्री सेल्सियस और पहारी शेत्रों में तापमान कम से कम 30 डिग्री सेल्सियस पहुँच जाए तो माना जाता है कि लू चल रही है इस बार लू वाले दिनों की संख्या अधिक रहने की संभावना है मौसम विभाग के अनुसार इस बार अप्रेल में समान वर्शा होने की उमीद है अप्रेल में समान तोर पर देश भर में 49.2 mm बारिश होती है उत्तर पश्रिम, मध्य और प्रादिपे शेत्री के अधिकांज हिस्सों में समाने से अधिक वर्शा हो सकती है जबकि पुर्व और उत्तरपुर भारत में समाने से कम वर्षा होने की संभावना है जबकि जबकि पुर्श होने टो यावना होने रोटर। झाल झाल